अगर आप मेरी तरह वेजेटेरियन नहीं है और आपको भी नॉन्विश खाने का बहुत शौक है तो आज का वीडियो सिर्फ आपके लिए क्योंकि आज मैं आपको दिल्ली की उन पुरानी गलियों पर लेके जाओंगी जहां पर एक से एक जायकेदार खाना आपको खाने को मिलेगा और कुछ मश्यूर दुकाने भी हैं जैसे की करीम, असलम चौक बिर्यानी, अशोप चाट कॉर्णर, नवाप कुरेशी, कलन स्वीट, बड़े मियापी, खीर, ओड़ खीर शौप ऐसी ही तमाम दुकाने है और अगर आपने उन दुकानों का, उन खानों का स्वाद अगर आ पस्वी है मसा लो कि बिली बिली बली बली एली एलो कि बिली शुकाने है दिली का सबसे पुराना इलाका चांदनी चौक शहर के बीचों बीच है जो गुडगाओं के कंक्रीट के जंगलों में जान फूकता है शहर के ताम जहाम को दन किनार कर इन सब खूबियों को अपने में समेट ये जगा सुस्ती और उदासी से लिपती जिंदगी को अपनी ओर आकरशित करती है आज की दोड़ती भागती दुनिया में चांदनी चौक का अपना एक अलगी मज़ा है सड़क के उस छोर पर लाल किले की दिवारे दिखाई देंगी यहां से बढ़ते रहें दिली फोर्ट आपका इस्तिक्वाल करेगा और बाई तरफ दिली का मज़ाज आपको कावद देता हुआ दिखाई देगा भाई अगर बिर्यानी शिर्यानी के शौकीन है तो पुरानी दिली जन्नत है आपके लिए जावा मस्जिद की गलियां तो रातो रात इसी चाकाचौन में डूबी रहती है लोग कहा कहा से नहीं आते वहां का स्वाद चखने आप भी अगर उन्हीं शौकीनों में से एक हैं तो चली आएए यही वो रास्ता है जहां से आप चांदनी चौक की सेर कर सकते हैं आप चाहें तो रेड़ फोर्ट घूम सकते हैं और चाहें तो चांदनी चौक की सेर पर आगे बढ़ सकते हैं अब दिल्ली का चांदनी चौक जगह ऐसी है जहां करने को बहुत कुछ है वहीं पर दिगांबर जैन मंदिर के बगल में कुछ प्रसाद की दुकाने हैं हाला कि आप इन्हें मिठाई की दुकान समझे तो भी हर्श नहीं होगा इसके बाद थोड़ा आगे यहीं पर आपको गुरुद्वारा शीश गंच साहिब मिलता है आप चाहे तो इस गुरुद्वारे का इतहास जान सकते हैं कुछ पर ठहर कर शान्ती का अनुभब ले सकते हैं और लंगर का स्वाथ चक सकते हैं गुरुद्वारे में सेवा भी कर सकते हैं भया दिल से कहें तो चांदनी चौप के दिल में इतना कुछ है कि आप जितना समेटे उतना ही कम है अगर आप जजबात रखते हैं तो आपको यहां की दुकानों की दिवारें भी प्यार करती नज़र आएंगी और नहीं तो आपको सिर्फ यहां भीड, भाड और शोर शराबा ही परिशान कर देगा यहां खाने पीने से लेकर घूमने तक के लिए बहुत कुछ है लेकिन आप क्या करना चाहते हैं उससे पहले समझ ले चांदनी चौक में खाने के लिए बहुत कुछ है यह आप सबसे सुनते रहे होंगे लेकिन फैसला आपको ही करना होगा तभी सही और गलत का फर्क आपको साफ नजर आएगा हमारा मतलब है कि भया पराठे वाली गली भी एक अच्छा आप्शन है अगर आप मेरी तरह वेजिटेरिय नहीं है और नौन विच खाने का शौक रखते हैं तो आपको चांदनी चौक की इन जगाहों पर जरूर जाना चाहिए ये जगाहे हैं करीम, अशोक चाट कॉर्नर, असलम चिकन, लालू कबाब, जिगल किशोर, राम जी, लाल चाट वाले, पहलवान बिर्यानी वाले, जंग बहादुर किचोडी वाले, बड़े मिया की खीर, ओल्ड खीर, शौप, नवाब, कुरेशी, कूल, पॉइंट, कलन, स अरे हाँ, इसके साथ ही आप यहाँ फतेपुरी मस्जिद भी देख सकते हैं, यह मस्जिद भी कभी सेट चुन्नामल की जागीर थी, चांदनी चौत में बली मारान से आप जूते खरीच सकते हैं, इससे थोड़ा आगे बढ़ने पर दाहिने तरफ खारी बाउली मारकेट क तो क्या ही कहने हैं, एक से बढ़कर एक मसाले का जंशन है यहाँ, काजू बदाम तो खरीदे हैं, यहाँ से आम पापड भी आप घर ले जा सकते हैं, खजूर भी खूब शांदार मिलते हैं यहाँ पर, यह सब तो है ही, चांदनी चौत के सीड़े में इसके अलावा भी ब और सरक्राइक तेल